एंड रियली फ्रेंड्स, आज का इस वीडियो को देखने के बाद आप भी इस कैमरे की तारीफ़ ज़रूर करेंगे, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं panasonic का ब्रांड न्यू s5 कैमरे के बारे में। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे lumix के s5 के कुछ हाईलाइट्स फीचर्स के बारे में। एंड वेट की अगर मैं बात करूंगा तो बॉडी ओनली आपको 720 ग्राम के आसपास देखने को मिल जाएगा। काफ़ी compact and light weight camera है ये। काफ़ी टाइम के बाद एक बजट फ्रेंडली कैमरा लाया है और रियली मैंने इसके फीचर्स को रीड आउट किया है। काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स है। वो फीचर्स जो एक फोटोग्राफ़र को चाहिए एक बजट कैमरे में, वो सारे फीचर्स अवेलेबल है इस कैमरे में। तो आज कुछ हाईलाइट्स फीचर्स के बारे में बात करेंगे। चलिए वीडियो को प्रॉपर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए कैमरा कैसा है। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इसकी एलसीडी की बात करते हैं और जानते हैं कि एलसीडी में ऐसा क्या खास है। तो 180 डिग्री फ्लिप हो जाता है, ठीक है। आप सेल्फी मोड इसमें यूज़ कर सकते हैं। रिकॉर्ड करने के लिए अगर आपके पास कोई नहीं भी होगा तो भी आप इजीली से खुद को रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड टच की बात करूँ तो फुल टच कंट्रोल है। एंड एक और खासियत की बात करूँ तो इसको टच को लेके कि कॉर्नर टू कॉर्नर ये टच काम करता है। बाकी कैमरों में क्या होता है कि 90 92% ऐसे कवरेज होता है, तो आप पूरे कॉर्नर टू कॉर्नर टच नहीं कर सकते हो। तो panasonic lumix ही के जितने मॉडल है काफ़ी अच्छा एडवांटेज मिल जाता है आपको। दोस्तों अगर मैं इसके मेगापिक्सल की बात करूँ तो 24.2 मेगापिक्सल का सीएमओस सेंसर का इसमें यूज़ किया गया है, with dual native ISO technology का भी इसमें यूज़ किया गया है। तो जो 24 मेगापिक्सल है उसमें आपको वीडियो और इमेज क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी मिलेगी, प्लस जो ड्यूल नेटिव आईएसओ टेक्नोलॉजी है ना, उसमें वीडियो की जो परफॉर्मेंस है, नॉइस लेवल, आईएसओ लेवल की, वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। एंड ये जो इसमें फ़ीचर्स है ना, रियली काफ़ी अमेजिंग फीचर्स है। And friends, in build body stabiliser की बात करूँ तो panasonic यार इस मामले में काफ़ी एडवांस है, क्योंकि इनके बॉडी प्लस लेंस में दोनों में आईएस होता है। और शेकनेस की बात करूँ तो बहुत ना के बराबर है। अगर आप हाथों से वीडियोग्राफी करते हैं तो आप रनिंग शॉट भी लेंगे तो भी इसमें five plus one stop lens में फाइव स्टॉप आपको बॉडी में मिल जाता है। तो यार कमाल का इसका स्टेबलाइज़र है। तो अगर आपको एक कैमरा इंटरेस्टिंग लगे तो आप अपनी जो भी नियरेस्ट स्टोर है उस पर जाके विज़िट ज़रूर कीजिएगा। रियली काफ़ी इंप्रेसिव कैमरा है। फ्रेंड्स, फोकस की बात करूँ, एआई टेक्नोलॉजी की बात करूँ तो काफ़ी एडवांस है इसमें। ये स्पीड की अगर बात करूँ तो 0.8 सेकंड में ये फोकस करता है। And eye focus, face focus, face detect, body detect, animal, ये सारा है, ठीक है। नॉर्मली ये जो फंक्शन है वो सारे कैमरे आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। एंड फोकस के मामले में भी पीछे नहीं है, काफ़ी हाई स्पीड फोकस करता है ये। और अगर मैं ए एफ मोड की बात करूँ तो इसमें आपको फेस, आई, बॉडी डिटेक्शन का ऑप्शन इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। दूसरे अगर मैं ए एफ मोड की बात करूँ तो इसमें ट्रैकिंग आ जाता है। एंड फोकस की बात करूँ तो ये वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल मोड दोनों में फोकस कर सकता है। एरिया, एरिया वन, एरिया टू, तो एरिया को भी आप सेलेक्ट करके भी फोकस काफ़ी इजीली से कर लेगा।
एंड फ्रेंड्स, इसकी मैनुअल फोकस की बात करूँ तो एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगती है, काफ़ी इंटरेस्टिंग लगती है कि जब भी हम मैनुअल मोड को ऑपरेट करते हैं तो क्या होता है कि जो बीच में आप एक बॉक्स देख रहे हैं उसमें क्या होता है, आपका जो सब्जेक्ट है, आप किसी चीज़ को भी फोकस कर रहे हो वो जूम हो जाता है। अब इससे बेनिफिट क्या होता है कि हमें काफ़ी ईजी हो जाता है कि आपका सब्जेक्ट प्रॉपर फोकस में है या नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे रियली पर्सनली काफ़ी पसंद आया है, क्योंकि क्या होता है ना, कई बार जब मैनुअली ऑपरेट करते हैं आप अपना सब्जेक्ट कितना फोकस में है वो नहीं पता कर पाते, तो इस चीज़ को आप काफ़ी ईज़िली पता कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे अगर आप देख रहे होंगे कि सर्कल जहाँ पे है, मिडिल में जो सर्कल आ रहा है, ठीक है, उससे आप काफ़ी ईज़िली से अपने सब्जेक्ट को फोकस है या नहीं वे जान सकते हैं। यार फ्रेंड्स, इसके अगर मैं क्लोज फोकस डिस्टेंस की बात करूँ तो यार काफ़ी इम्प्रेसिव है। मैंने पर्सनली इस वीडियो को रिकॉर्ड किया था और मैंने जब इसको टेस्ट किया तो यार इसका जो मिनिमम फोकस डिस्टेंस है काफ़ी क्लोज हो जाता है, मतलब माइक्रो शॉट आप काफ़ी ईजिली से ले सकते हो। तो फ्रेंड, जब इसका फोटोग्राफी मोड यूज़ कर रहे होते तो क्यू बटन को प्रेस करते ही जो आपकी प्रॉपर जो सेटिंग्स है, जो जो निकॉन में आई बटन को प्रेस करने के साथ आता है, वही क्यू बटन प्रेस करने के साथ आपको शॉर्टकट काफ़ी सारे कीज़ इसमें आप यूज़ कर सकते हो, लाइक वाइट बैलेंस हो गया, आई हो गया, फ्लैश मोड हो गया, तो काफ़ी सारे फंक्शन हो आप डायरेक्टली इसमें यूज़ करते हो जब आप फोटोग्राफी मोड पे इस कैमरे को ऑपरेट कर रहे होते हैं। कैमरे की अगर मैं कार्ड स्लॉट की बात करूँ तो ड्यूल कार्ड स्लॉट है और ये ज़्यादातर फ़ोटोग्राफर्स इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा डिमांड में रखते हैं कि ड्यूल कार्ड स्लॉट होना ही चाहिए, क्योंकि जब भी वो वेडिंग शूट करते हैं तो ड्यूल कार्ड स्लॉट की उनको काफ़ी ज़्यादा नीड होती है। तो ये चीज़ हमेशा ही डिमांड में रहा है। इस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छा इसमें दिया हुआ है कि ड्यूल कार्ड स्लॉट का ऑप्शन दिया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो के बारे में बात करते हैं और देखते हैं कि वीडियो में इसमें क्या क्या ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर आप एम पी फोर पे जाते हैं तो आपको फोर के टेन बीट के साथ आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, hundred M and ten bit के साथ आपको मिल जाता है पच्चीस फ्रेम पे सेवेंटी टू एम। तो इस चीज़ से आप समझ सकते हैं क्वालिटी पे आप जितना ज़्यादा क्वालिटी, अगर आपको ज़्यादा अच्छी क्वालिटी चाहिए तो उतने एम पे एम बी एम पे जाएंगे तो आपकी जो क्वालिटी है बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगी। तो इस चीज़ को मैं प्रॉपर समझ नहीं पा रहा था। तो एम एम से आप समझ सकते हैं क्वालिटी, जितना ज़्यादा आप एम का ऑप्शन लेंगे उतना ज़्यादा क्वालिटी आपकी इंप्रूव होगी, ठीक है। उसके बाद अगर हम मूव पे चले जाते हैं, मूव वी पे चले जाते हैं, तो यहाँ पे भी आपको फोर के फिफ्टी और सिक्सटी बी पे टेन बीट के साथ आपको ऑप्शन मिल जाएगा। और काफ़ी सिंपल है कि आपको पता ही है कि अगर फोर के अगर चूज़ करते हैं, ठीक है, फोर के सेलेक्ट करते हैं तो आपके फ्रेम को चार गुना बड़ा कर देता है, मतलब ज़्यादा स्पेस की वजह से आपका जो डिटेल है वो बहुत ज़्यादा वो डाटा रिकॉर्ड करता है, जो ऑब्वियसली बात है जिसको डाटा का बहुत हैवी होगा, ठीक है। इसमें आप फोर के टेन बीट के साथ इसमें ईजिली रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड फोर के थर्टी बीट पे जब आप रिकॉर्ड करते हैं तो really no recording video limit, तो कोई लिमिट नहीं है, आप जब तक बैटरी रहेगा तब तक आप इस पे रिकॉर्ड कर सकते हो। तो काफ़ी एडवांस इसमें आपको वीडियो पे देखने को मिल जाता है। फुल एच डी की बात करूँ फ्रेंड्स यहाँ पे तो One twenty P full focus के साथ आपको देखने को मिल जाता है। Plus and full H D video one eighty तक सुपर स्लो मोशन का भी इसमें सपोर्ट दिया हुआ है। तो ये काफ़ी एडवांस दिया हुआ है कि जो हमारा s1 कैमरा है, काफ़ी मिलता जुलता फीचर्स इसमें आपको देखने को मिल जाता है। तो रियली यार panasonic का s5 जो कैमरा आया है, बजट फ्रेंडली कैमरा है और इसमें जो फीचर्स है अनलिमिटेड फीचर्स इसमें आपको दिया हुआ है। फोटोग्राफर जिस फीचर्स की डिमांड करते हैं रियली काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स है पूरे कैमरे में। इसमें फुल्ली फीचर्स के साथ इसको इंस्टॉल किया गया है एंड आप जब इसको यूज़ करेंगे रियली काफ़ी इम्प्रेस भी हो जाएंगे इस कैमरे से। अगर मैं लेंस की यहाँ पे बात करूँ तो जो किट में जो आपको लेंस इसमें देखने को मिलेगा वो बीस साठ का लेंस इसमें देखने को मिलेगा। बीस वाइड एंगल और सिक्सटी जूम के साथ इसमें आपको लेंस को देखने को मिल जाएगा। लेंस की अगर मैं दूसरी साइड में यहाँ पे देखता हूँ तो यहाँ पे आपको ऑटो और मैनुअल का स्विच देखने को मिल जाता है लेंस में। आप अगर इसमें मैनुअल कर देते तो आप फोकस रिंग के थ्रू फोकस करेंगे और ऑटो रहेगा तो ऑटोमेटिक शटर बटन को दबाते ही जो आपका सब्जेक्ट है वो फोकस में हो जाएगा। पोर्ट की यहाँ पे मैं बात करूँगा तो माइक हेडफोन दोनों का इसमें जैक अवेलेबल है। यहाँ पे अगर मैं दूसरे पोर्ट की बात करूँ तो इसमें एक तो H D M I cable plus charge, मतलब चार्जिंग का ऑप्शन इसमें देखने को मिल जाता है। पावर बैंक से आप इसे चार्ज कर सकते हो, ठीक है, फुल्ली ऑपरेट भी कर सकते हो। ब्लूटूथ वाईफाई का सपोर्ट है इसमें, वायरलेस। एंड फ्रेंड्स सच बताऊँ तो पर्सनली इस कैमरे से मैं काफ़ी इम्प्रेस हुआ हूँ, क्योंकि इसमें जो फीचर्स है फ्रेंड्स काफ़ी इम्प्रेसिव है एंड जो फोटोग्राफर्स को एक्चुअल में चाहिए वो सारा ही इनबिल्ट फीचर्स में इंस्टॉल किया गया है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा एंड जो मैंने हाइलाइट्स फीचर्स के बारे में बताया है एंड आप भी अपने नियरेस्ट किसी भी स्टोर पे जाके इस कैमरे को विज़िट कीजिए। एंड फ्रेंड्स इस कैमरे से रिलेटेड और भी वीडियो में फ्यूचर में अपडेट करते रहूँगा एंड जल्दी ही इसका नया वीडियो भी आपको देखने को मिल जाएगा। एंड आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर पसंद आया होगा तो यार बहुत मेहनत करता हूँ आपके लिए, ठीक है, उसके लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका भी रिप्लाई मैं ज़रूर करूँगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो और आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिल रहा है मेरे इस चैनल से तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको प्रॉपर मिलती रहे और आप वीडियो देख के एंड कुछ ना कुछ आपको और भी सीखने को मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।